Hi guys, I'm Namrata, welcome back to my channel and I hope you all are doing well. आज मैं बात करने वाली हूँ एक ब्रांड के बारे में जिसका नाम है riyo herbs. सो riyo herbs के प्रोडक्ट मैंने ऑनलाइन बहुत ही सारे मेकअप आर्टिस्ट को यूज़ करते हुए देखा एंड मुझे पता है कि मेकअप आर्टिस्ट हमेशा अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। सो, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी इनके प्रोडक्ट्स ट्राई करने के लिए। सो, मैंने अभी तक इनके दो प्रोडक्ट्स ट्राई किए हैं। रेंज जो मैंने देखी है इनकी वेबसाइट पर बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। इसमें आपको स्किन केयर, हेयर केयर और मेकअप से रिलेटेड प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। सो, मैंने जो दो प्रोडक्ट्स ट्राई किए हैं उसमें से सबसे पहला प्रोडक्ट है इनका बहुत ही अच्छा सा सेटिंग स्प्रे। सो ये है इसका डूई सेटिंग स्प्रे। सो इसे मैं अभी तक लिटरली बता रही हूँ कम से कम पंद्रह बार ट्राई करती हूँ क्योंकि मैं डेली बेसिस पे मेकअप करती हूँ। आपको पता है मैं Instagram पे रील्स अपलोड करती हूँ डेली। सो उस पर मैंने इसे ट्राई किया है एंड अब ऑनेस्टली आपको बता सकती हूँ कि ये किस तरीके का इफेक्ट देता है एंड आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैं मैंने ट्राई किया है वो है इनका sheet mask. सो ये जो sheet mask है ये है थ्री लेयर sheet mask. इसके मैंने टोटल थ्री ऑर्डर किए थे, अभी तक दो मैं यूज़ कर चुकी हूँ, ये थर्ड वन है। अब मैं आपको फाइनली बता सकती हूँ कि इससे मुझे कोई फ़र्क पड़ा है या नहीं पड़ा है या फिर मेरे फेस पे कुछ अच्छा इफेक्ट आया है या नहीं आया है। लाइव डेमो भी करके दिखाऊंगी तो आपको इंस्टेंटली पता चल जाएगा कि आपको ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। मेक श्योर आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, thank you so much for joining. आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं, साथ में दिए गए बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि मेरी ऐसी वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच जाएगी। आप लोग मुझे Instagram पे भी ज़रूर फॉलो कर सकते हैं, वहां पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे रील के कंटेंट देखने को मिल जाते हैं। So without wasting any more time let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं इस ब्रांड के बारे में। इस ब्रांड में आपको कोई भी हार्श केमिकल्स देखने को नहीं मिलेंगे। ये पैराबेन फ्री है, सल्फेट फ्री है, सिलिकॉन फ्री है एंड ये क्रुअल्टी फ्री भी है। सो जितने भी केमिकल्स थे वो इन्होंने किसी भी प्रोडक्ट में ऐड नहीं किए हैं। आपको डेफिनेटली इनके प्रोडक्ट्स एक बार ज़रूर ट्राई करने चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में एक प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट आपको प्रोवाइड करते हैं। एक और चीज़ मैं बताना चाहती हूँ जो मुझे भी रिसेंटली पता चली है कि इनकी जो ब्रांड एम्बेसडर है वो है सोनाक्षी सिन्हा। सो आप डेफिनेटली इससे गेस कर सकते हैं कि ये कोई ऐसा वैसा ब्रांड नहीं है एंड आपको इस ब्रांड को एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। सो, सबसे पहले बात करते हैं इसके makeup fixer के बारे में। So this is how the cardboard packaging looks like. बहुत ही अच्छी ब्लैक कलर की कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आता है। Everything is mentioned on the packaging. इसके ऊपर इसके इंग्रीडियंट्स, इसमें कौन कौन से केमिकल्स नहीं है, इसका जो प्राइस है, क्वांटिटी, शेल्फ लाइफ, सब कुछ मेंशन है। तो definitely a very big thumbs up for the outer packaging क्योंकि आजकल ज़्यादा ब्रांड्स इतना ज़्यादा मेंशन नहीं करते हैं बट इसके ऊपर सब कुछ मेंशन है। अगर बात करें इसकी इनर पैकेजिंग के बारे में, so this is how the plastic की पैकेजिंग लुक्स लाइक। यहाँ पे आपको सिल्वर कलर का कैप मिलता है एंड जैसे आप इसे ओपन करेंगे इसके अंदर जो स्प्रे है इतना इवनली आपके फेस पे स्प्रिट्स हो जाता है। ऐसा नहीं लगता कि एक बार स्प्रे करने पे एक ही जगह प्रोडक्ट इकट्ठा हो गया है। बहुत इवनली लेयर स्प्रेड होती है एंड डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का इन्होंने इसमें स्प्रे ऐड किया है, उसके लिए भी एक बहुत ही बड़ा थम्स अप है। कुछ कुछ चीज़ें जो मैं मेंशन करना चाहूँगी वो ये है कि इसके मेन इंग्रेडिएंट्स में आपको hyaluronic acid, tea tree oil and glycolic acid मिलेगा। ये सारी ही चीज़ें you know कि आपके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। लाइक हाइलुरोनिक एसिड तो मैं डेली बेसिस पे सीरम में भी यूज़ करती हूँ एंड अगर वो मेकअप के बाद भी, मेकअप से पहले तो आपने अप्लाई किया होगा एंड मेकअप के बाद makeup fixer में भी अगर आपको हाइलुरोनिक एसिड मिल रहा है सो डेफिनेटली आपके स्किन के लिए और ज़्यादा बेटर है। ये आपको बिल्कुल भी इरीटेट नहीं करेगा, लाइक आपके स्किन पर कोई भी इरीटेशन इससे फील नहीं होगी। सो डेफिनेटली आपको ट्राई करना चाहिए। एंड ये वाला जो वेरिएंट है जो डूई फिनिश वाला है ये specially normal to dry skin के लिए है। सो मैं सिर्फ उन लोगों को ही रिकमेंड करूंगी। अगर आपकी ऑयली स्किन है सो आप इसका मैट वेरिएंट डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। आंख बंद करके ले लो क्योंकि मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ। डूई फिनिश वाला बहुत अच्छा है तो मैट वाला भी डेफिनेटली बहुत ही अच्छा होगा। अब बात करते हैं इसके बारे में। सो, सबसे पहले तो मैं आपको एप्लीकेशन दिखाती हूँ इसकी और आपको कंपेयर भी करूँगी, लाइक बिफोर और आफ्टर में आप देख पाएंगे कि किस तरीके से आपके फेस पे इवनली ये अप्लाई हो जाता है एंड आपको डेफिनेटली एक बार ट्राई करना चाहिए। तो सबसे पहले इसका डेमो देख लेते हैं। सो, अब इसे ट्राई करते हैं एंड आपके सामने मैं इसे ट्राई करके दिखाऊंगी and you can clearly see कि मेरा फेस जो है इस टाइम एकदम मैट है। मैंने अपने फेस पे कोई भी हाइलाइटर अप्लाई नहीं किया है एंड यहाँ पे जब मैं देख रही हूँ तो मुझे बहुत ड्राइंग फील हो रहा है। As I I can see in my mirror बहुत ही ज़्यादा ड्राइंग फील हो रहा है क्योंकि मैंने लूज पाउडर से अपने फेस को सेट किया था। तो अब सबसे पहले मैं इसे ट्राई करके दिखाती हूँ एंड हल्का सा ही अप्लाई करना है इसको, आपको क्वांटिटी भी ज़्यादा नहीं लेनी है। बस एक चीज़ सजेस्ट करूँगी, जब भी आप इसे ओपन करें पहली बार हल्का सा आपको स्प्रिट्ज करना है जिससे कि जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो एक बार निकल जाए एंड उसके बाद सबसे पहले आपको अपने फेस पे से अप्लाई करना है। थोड़ा सा दूर रख के आप अपने फेस पे से अप्लाई करेंगे तो आपको इंस्टेंटली देखने को मिलेगा। एंड अब मैं आपको सबसे पहले इसका लाइव डेमो दिखाती हूँ। सो बिफोर और आफ्टर में आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। पहले मैंने अपने फेस पे मेकअप किया हुआ था बट तब भी मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई लग रही थी। इसको अप्लाई करने के बाद जैसे ही मैंने अपनी स्किन देखी बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड इल्यूमिनस लग रही है। हाइलाइटर की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सो अगर आपको अपने फेस पे बहुत ही अच्छा डुई फिनिश चाहिए तो ये एक प्रोडक्ट आपको डेफिनेटली ले लेना चाहिए। टू इन वन काम करेगा। makeup fixer तो होना ही चाहिए, हाईलाइटर आप ज़रूर इससे स्किप कर सकते हैं। So a very big thumbs up from my side, आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। लिंक्स जो भी हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। मेरे हिसाब से आपको अगर ड्राई स्किन है तो ये वाला वेरिएंट जरूर ट्राई करना चाहिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं। ये है इनका sheet mask. इससे पहले मैं दो ट्राई कर चुकी हूँ। ये स्पेशली आपके डेमो के लिए कि आपको इंस्टेंटली रिजल्ट देख के बहुत ही अच्छा क्लियरली समझ में आ जाएगा कि आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सो, सबसे पहले बात करते हैं आउटर पैकेजिंग की। This is how the outer packaging looks like. ये है RIYO HERBS का biocellulose three layer sheet mask. इसमें आपको स्पेशली कोकोनट एंड रोज मिलता है एंड ये आपको ग्लूटाथायोन एंड नायासिनामाइड के साथ में मिल रहा है। You know niacinamide specially होता है अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स हैं, जैसे कि एक्ने हो गए थे एंड डार्क स्पॉट्स नहीं जा रहे हैं, so niacinamide specially as a serum या फिर इस तरीके के जो sheet mask होते हैं ऐसे वेरिएंट में बहुत ही अच्छा रहता है आपके फेस के लिए। एंड ये वाला जो मास्क है स्पेशली अल्ट्रा हाइड्रेशन और नरिशमेंट के लिए। मेरी स्किन बिल्कुल भी हाइड्रेटेड नहीं होती है, इतनी ज़्यादा ड्राई होती है क्योंकि एक्सेस में ड्राई स्किन है। सो ये sheet mask मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, आपको भी डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। इनर पैकेजिंग की बात करें, जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे अंदर जो sheet mask निकलता है उसकी लेयर को आपको एक को हटा देना है जो एक्स्ट्रा शीट की लेयर होती है, एंड आपको अपने फेस पे इवनली से अप्लाई कर लेना है। बहुत ईजिली अप्लाई हो जाता है। एप्लीकेशन के बाद आपको 15 टू 20 मिनट्स मैक्सिमम इसे अपने फेस पे रखना है। ये आपको बहुत हाइड्रेटेड फील करे कराएगा। इसमें सबसे मेन बात यह है कि ये क्रुअल्टी फ्री है, अल्कोहल फ्री है, वेगन है, पैराबेन फ्री है एंड सल्फेट फ्री भी है। हाईली हाईली रिकमेंड करूंगी क्योंकि ये अल्कोहल फ्री है एंड आपके फेस को इरिटेट बिल्कुल भी नहीं करेगा। sheet mask आपको पता है सिर्फ वन टाइम यूज़ होते हैं, सिर्फ आप इन्हें एक ही बार यूज़ कर सकते हैं। इसमें इतना ज़्यादा सिरम निकलता है कि आपका पूरा फेस कवर हो जाएगा, उसके बाद भी आपको ऐसा लगेगा कि एक्स्ट्रा इतना सारा सिरम का क्या करूं। सो वो जो एक्स्ट्रा सिरम है आप अपने हैंड्स पे, नी पे लगा सकते हैं, एल्बो पे लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी एरिया में थोड़े से और ड्राइनेस हो रही है तो वहाँ पे आप वो एक्स्ट्रा सीरम डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। एक्सेस में सीरम भर भर के मिलता है इसमें। सो मैं आपको ज़रूर ज़रूर रिकमेंड करूँगी। 15 टू 20 मिनट्स बाद जब आप इसे अपने फेस से हटाएंगे आपको इंस्टेंटली बहुत ही ज़्यादा नरिश्ड फील होगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा एंड बिफोर और आफ्टर में भी आपको बहुत ड्रास्टिक चेंज देखने को मिलेगा क्योंकि आपकी स्किन बहुत हेल्दी लगेगी। मैं आपको रिकमेंड करूँगी ये जो sheet mask है ये आप रात के टाइम पे लगाएं तो आपको ज़्यादा अच्छा इफेक्ट दिखेगा क्योंकि इसके बाद आपको अपने फेस को वॉश नहीं करना है। एंड थ्रू आउट द नाइट जो नायासिनामाइड इसमें अवेलेबल है वो आपके फेस पे जितनी भी डार्कनेस है और डलनेस है उसे फेड अवे करने में, लाइक उसे हील करने में बहुत हेल्प करेगा। सो, इसका प्रोडक्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर ट्राई करो, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा लगेगा। So this is it for today's video. I hope आपके लिए आज के वीडियो बहुत हेल्पफुल रही होगी। और भी कोई क्वेरी है इस प्रोडक्ट से रिलेटेड आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगी। एंड और कोई नई वीडियो देखना चाहते हैं आप वो भी मुझे बता सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियोज़ की क्रिएट करने की कोशिश करूंगी। सो मैम आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को subscribe करना मत भूलना। मैम आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।